सब्सक्राइब कीजिए सेविसेर अखेडमी को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन फोर मोर अपडेट्स नव वस्की शुब कामनाओं के साथ दोस्तों आपका ध्यान अकरसित कर रहा हूँ और हाँ दोस्तों एक और टार्गेट एचिव हुआ एशिन पिंट्स का और एशिन पिंट्स की खास बात आपको तो कई वीडियो में मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि लॉंग टम के लिए तो बेस स्टॉक है और चलिए सबसे पहले एशिन पिंट्स के उपर हमारा ध्यान हो और उसकी खास बातों पर एशन पेंट्स यह मेरा पाट 12 चल रहा है करन्ट मार्केट प्राइज 2,775 एज उन 1st जैनुवरी 2021 और मार्केट कुविड़ाजेशन देखे दोस्तों 2,662 30.14 करोज जोर्दार 52 वीक्स हाए 2,792 और देखे दोस्ते इंट्रेस्टिंग पार्ट टार्गेट प्राइज वीन एशिट 2,690 जोर्दार दोस्तों यहां लगभग 100 रुपय उपर चला गया तो आप प्रशन करेंगे सब 100 रुपय उपर चलेगे आप कहां थे तब तक तक तो इसका उतर यही है दोस्तों कि पिछले वीक में मैं वारंडसी में था और बस कल ही पहुचा और इससाब से इसी कारण बस दोस्तों मैं आज वीडियो गना रहा हूँ नहीं तो तैय कर लिय में भाव का सभाव देखिए ऐसा है कि दोस्तों यहां पर एक काफी बुलिश्टेंड में है और क्या है दोस्तों इसकी क्लोजिंग प्राइस पर भी आप ध्यान दीजिए 2007 75 हुआ है ज्यादा डिफरेंस नहीं है दोस्तों प्राइस में भी जबकि फ्राइडे कुछ शेर् महिनों में दोस्तों मैं यह देख रहा हूँ कि इसका प्राइस जरूर टच करेगा यह लेवल टूटा तो इन शब्दों बेखाहास रूप से आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों 2792 के उपर यह जब जाएगा तो 800 और वहाँ से इसका नेक्स टार्गेट प्राइस है दोस्तों 2850 रूपेस हाँ दोस्तों यह निश्चित रूप से टच करेगा मार्केट के लेवल और ट्रेंड को देखते हुए यह टच करना निश्चित है दोस्तों हाँ यह बात अलग है कि मार्केट कब क्या कर दे यह तो अलग बात है और जब जब यह मार्केट उचाई की और जाता है दोस्तों मैं हमेसा यही सला देता हूँ कि invest का आपके amount की संख्या कम होनी चाहिए क्योंकि जितना ज्यादा market उपर जाएगा अगर आपका investment बहुत heavy होता जा रहा है तो risk factor भी बढ़ता है दोस्तों इसके लिए मैं यही कहूँगा कि आप कम पैमाने पर ही invest करें जिससे कि आप comfortable feel करें market नीचे आया भी तो no problem फिर हम नीचे में और खरीद लेंगे ऐसा सोच कर चलना चाहिए तो दोस्तों एकदम बात clear cut point पर आ गया कि इसका next target price है 2850 रुपिस बस इतना ही कहना था दोस्तों हाँ दोस्तों चलिए अब आपको फिर से मैं part 4 की तरव ले जा रहा हूँ 1991 जो मेरी चोथी गलती थी वो दोखराने जा रहा हूँ तिसरी गलती तो मैंने पिछली वीडियो में ही बता दिया आपको आप जानते ही हैं कि मैंने क्या गलती किया उस तिसरी चोथी उसमें सामेली रहा फिर भी मैं अपने शब्दों में एक नया point बता भी रहा हूँ कि जो उन दिनों में मैंने क्या गलतीया किया है किया था और आपके सम्मक्ष उपस्तित कर रहा हूँ उन शब्दों को भी उन बातों को भी दोस्तों उस समय ऐसा दोर था कि सभी लोग शेर मार्केट में दोड़ने लगे दोस्तों जो आप जानते हैं Bombay Stock Exchange का Establishment हुआ था 1875 में दोस्तों 1875 से Bombay Stock Exchange यह है इतनी उपलबदी इतनी बात इतना ध्यान इतना लोगों का प्रवेश बिलकुल नहीं था सभी के सभी जो दोड़ने लगे मतलब शेर मार्केट में चलो एकाउंट खोलते हैं जाएंगे पैसा इन्वेस्ट करेंगे जोरधार बढ़ रहा है दिनो दिन शेर्स के भाव पर ही जा रहे है तो अब हमने क्या किया कि मैंने क्या किया इस्पिसली कि मैंने देखा एक दो स्टॉक में ही सारा पैसा इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया दोस्तों तो कभी भी दोस्तों कि अच्छा जो रखम आया या जो रखम मैंने अपने दोस्तों से लोन के रूप में लिया, वो एक या दो स्टॉक में ही सारा पैसा जा रहा था, जिसका परिणाम दोस्तों बहुत बुरा हुआ, इसे परिणाम का जो बात भी से हो तो आगे की वीडियो में बोलूँगा, फिलाल इतने ही कहूँगा कि कभी भी, यहा क्या गलती हुई मुझसे दोस्तों, कि एक दो स्टॉक में बड़े पायमाने में कभी भी पैसा बड़े पैसा में नहीं इन्वेस्ट करना चीए, इसलिए कहा गया है कि डैवर्सी पाइट पोर्टफोलियो ही होना चीए, डैवर्सी पोर्टफोलियो का मतलब यही हुआ दो एकी दो कंपनी में ने बहुत बड़ी पैमाने में पैसा इंवेस्ट कर दिया, वो गलत कदम होता है दोस्तों स्टॉक मार्केट में, आप ये ध्यान रखे कभी भी आपका कम से कम चार से पांच अलग अलग सेक्टर में इंवेस्ट होना चाहिए, चार से पांच अलग अलग क करता है, उतना ज्यादा ध्यान भी बढ़ता है और बात भी से होता है, तो मेरी सबसे बड़ी गलती क्या हुई दोस्तों, वो फिर से दोर आ रहा हूं, कि मैंने एक या दो, दो स्टॉक में बहुत जारा पैसा इंवेस्ट कर दिया, और उसका प्रेणाम बहुत घातक हुआ दोस्तों, और उसका असर मुझे 92 में मिला, जो मैं आगे के वीडियो में बताऊंगा, अभी तो यही कहूँगा कि ये गलती क्या हुई कि कभी भी आप ध्यान में लीजे दोस्तों, नोट कर लिए इस बात को, कि कभी भी एक या दो कम्पनी में बड़े पैमाने पे पैसा क आप जाते हैं, तो कभी भी आप एक-दो कम्पनी में नहीं, कम से कम 5-6 कम्पनियों में इन्वेस होना चाहिए, 10 कम्पनी में इन्वेस होना चाहिए, और जिसे मैंने भी बताया, 20 कम्पनी तक है, इन्वेस्मेंट तो ठीक है, बस यही कहूँगा दोस्तों, बाकी आप है, हम हैं आप सदेव हैं और आप में हमारी सर्विसेज के बारे में सारी जानकारी आपको तो अब हई है फिर से दो रहाऊंगा दोस्तों की senior citizen वरिष्णागरिकों के लिए मैंने scheme on कर दिया है आज से लगू है कि जो कोई भी membership हमारे academical देंगे कोई भी senior citizen especially उनके लिए 50% discount है only for one year membership only for one year membership के लिए 50% discount है तो आईए आपका स्वागत है और आपका आशिरवाद सदेव हमारे साथ है चलिए फिर मिलते हैं फिर मिलते हैं